सो हेलो हाय नमस्ते आदाब फ्रेंड्स, मैं हूँ लुब्धक और Lubdhak Workshop में आपका स्वागत है। तो आज ये mouse को रिपेयर करना है, ठीक है। तो इसका क्या क्या प्रॉब्लम है, नॉर्मली क्या क्या प्रॉब्लम आता है, उसका पूरा मतलब सॉल्यूशन मैं देने वाला हूँ, ठीक है। जो इस इसमें क्या फॉल्ट है वो तो मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा ही, बाकी जो जो प्रॉब्लम आमतौर पे आता है उसका भी मैं सॉल्यूशन देने का कोशिश करूँगा, ठीक है। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस पहले मोबाइल से मैं इसको टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। इस मोबाइल का इतना सा पोर्शन जो है वो टच काम नहीं कर रहा, यहाँ पर का टच काम कर रहा है यहाँ तक, और यहाँ पे कोई टच काम नहीं करता। तो ये वाला जो mouse है यहाँ पे दिख रहा है ऊपर से ही आपको कि वायर जो है ऊपर का कवर जो है वायर का वो टूटा हुआ है। तो यहाँ पे कोई ना कोई प्रॉब्लम आ सकता है। तो इसको टेस्ट करके दिखाने का कोई वैसे ज़रूरत नहीं है, पर फिर भी चलो मैं इसको डाल के दिखाता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे कोई लाइट्स वगैरह नहीं जल रहा है, ठीक है। और इसको अगर मैं इसको अगर मैं अपना प्लग में डाल के दिखाऊं तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो, ये प्लग में अगर मैं डाल के दिखाऊं इसको तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो इसमें कोई लाइट्स नहीं है। यहाँ से प्लग में डाल के भी आप कर सकते हो। इसमें नॉर्मल जो मतलब ये वाला लाइट्स है वो ही सिर्फ जलता है, ठीक है। बाकी कुछ इसमें डेटा का जो पिन्स है वो काम नहीं करता। अभी इसको मैं खोल के दिखाऊंगा, इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है वो मैं दिखाऊंगा। इसके अंदर जो है वो चार वायर होता है, जो पॉजिटिव और नेगेटिव है, यानी इनपुट आउटपुट का फाइव वोल्ट उसमें जाता है। तो उस वही एक्चुअल में अगर आप इसको चार्जर से इसमें डालते हो तो उससे ये वाला जो लाइट है यहाँ पे वो जलता है और कुछ नहीं। तो चलिए इसको मैं अभी खोल के दिखाता हूँ। इसको पहले आप देख लीजिए यह क्या आ, कौन सा वाला इसमें है। ये देखिए इसका जो रेटिंग है वो फाइव वोल्ट का है, सौ मिली एम्पियर का है, मेड इन चाइना, तो चाइनीज़ प्रोडक्ट है, आप देख सकते हो। तो चाइनीज़ प्रोडक्ट नॉर्मली आप यूज़ ना करो तो ही बेहतर है। थोड़ा प्राइस ज़्यादा दे के आप अगर ख़रीदोगे तो ऐसे प्रॉब्लम तो आमतौर पे देखने को नहीं मिलेगा आपको ऐसा प्रॉब्लम, ठीक है। तो यह वाला जो कंपनी है वो है टेक्नोटेक, ठीक है। तो ऐसे कंपनी से आप प्रोडक्ट ना खरीदो तो ही अच्छा है। तो यहाँ पे अभी मैं इसको खोल के अंदर क्या क्या है वो मैं दिखाऊंगा, ठीक है।
यहाँ पे एक ही आपको स्क्रू मिलेगा, ठीक है। तो ये है इसका सर्किट, ठीक है, और ये है इसका ग्लास, ठीक है। आप ऐसे खोल के भी इसको साफ कर सकते हो, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर नॉर्मली धूल मिट्टी जमता है, जिसके लिए आपका जो कर्सर है नॉर्मली ऐसा हिलता है स्क्रीन के ऊपर। ये नॉर्मल प्रॉब्लम है, सबके साथ होता है। तो इसको मैं लगा देता हूँ। इसका वैसे यहाँ पे उतना धूल मिट्टी तो नहीं है। अभी यहाँ पे मैं बता दूँ, यहाँ पे नॉर्मली जो जो प्रॉब्लम आता है वो या तो रेजिस्टेंट वगैरह, इसको आप टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा फिफ्टी वन के, फिफ्टी वन के, ठीक है, सब लिखा हुआ मिलेगा आपको। तो वो वाला आप देख सकते हो। या तो एक कलर कॉम्बिनेशन के ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, तो कलर कॉम्बिनेशन देख के भी आप पता कर सकते हो कि सही से रेजिस्टेंट का वैल्यू दिखा रहा है या नहीं। या तो आप यहाँ से एक टर्मिनल उठा के उसके बाद मल्टीमीटर से इसको टेस्ट कर सकते हो कि कौन सा इसका जो रेजिस्टेंट है वो सही से दिखा रहा है या नहीं। ये वाला जो है ये सिक्सटी एट ओम्स का रेजिस्टेंट है, इसको भी आप इस तरह से आप टेस्ट कर सकते हो। एक हो गया Capacitor का जो वैल्यू है, Capacitor को ये जो Capacitor है ये ten volt hundred mu F common capacitor है। ये अगर ख़राब, ये बहुत ही कम ख़राब होता है, ख़राब होने से ऊपर यहाँ से फट जाता है, ठीक है। तो वो देख के भी आप चेक कर सकते हो। दूसरा जो प्रॉब्लम आता है वो ये जो पुश बटन का जो स्विच वगैरह है, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम आता है। तो इसको टेस्ट करने का मैं बता देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर इसको टच करने से नॉर्मली ये जो दो टर्मिनल है ये दो टच होगा, ठीक है। तो इसको टेस्ट करने के लिए यहाँ पे पकड़ो और यहाँ पे पकड़ो और यहाँ से उल्टा उल्टा प्रेस करो स्विच का। यहाँ आप देख सकते हो बीप साउंड आया, अरे वैल्यू आया, चला गया। नेक्स्ट इस साइड में यहाँ पर भी सेम, इसको भी सेम तरीके से टेस्ट करना है ये वाला स्विच। तो इसको ये जो प्रेस बटन स्विच है इसको ये रहता है आपका जो स्क्रॉल है, स्क्रॉल के नीचे, ठीक है।
स्क्रॉल के नीचे रहता है, यहाँ से भी आप प्रेस कर सकते हो। तो यहाँ पर भी ये भी सेम, ये दो पॉइंट में टेस्ट करना है। अगर स्क्रॉलिंग में प्रॉब्लम आए तो ये जो है इसमें आपको थिनर दे के ये साइड से यहाँ से आप थिनर दे सकते हो या पेट्रोल दे सकते हो, और यहाँ पे ऐसे हाथ रखो और इसको ऐसे घुमाओ तो ये साफ हो जाएगा। ये एक हो गया। नेक्स्ट ये जो लाइट है इसमें प्रॉब्लम आता है तो इसको भी टेस्ट करना, इससे आप टेस्ट कर सकते हो कंटिन्यूटी मोड में रख के, पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव को नेगेटिव में, तो नेगेटिव को मैं नेगेटिव में रख रहा हूँ और पॉजिटिव को पॉजिटिव, ये लाइट जला, यानी ये भी सही है अपना, ठीक है। और सबसे कम जो प्रॉब्लम आता है, मिनिमम जो प्रॉब्लम आता है बहुत ही कम, वो आता है ये सेंसर में, ठीक है। तो ये बहुत ही कम आता है, पर जब आएगा तभी आपको mouse को चेंज करना होगा और कुछ कोई उसमें कोई चारा नहीं है, ठीक है। वायर में अगर प्रॉब्लम आता है तो आप क्या कर सकते हो, पुराना कोई भी deta cable ले ले सकते हो, कोई deta cable ले सकते हो जो सही भला हो, ठीक है, जो सही काम करता हो ऐसा। और जो पुराना ख़राब वाला भी आप ले सकते हो। ख़राब में भी मैक्सिमम जो deta cable में क्या होता है, ये पोर्शन और ये पोर्शन यहाँ पर ही फॉल्ट आता है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा मतलब रोटेट होता है ना वायर, मोबाइल में इसको डालोगे तो ऐसा ऐसा मोबाइल हिलाने पे ऐसा वायर हिलता है तो यहाँ पे टूट जाते हैं अंदर। और चार्जर में भी सेम यहाँ पर, ठीक है। तो ज़्यादातर यहाँ पे और यहाँ पे प्रॉब्लम आता है deta cable में। तो मैक्स 90% टाइम जो मोबाइल के तरफ वाला ये वाला पोर्शन है यहाँ पर ही प्रॉब्लम आता है, नॉट 90% टाइम। तो <clears throat> अगर काम नहीं कर रहा है तो यहाँ से काट के ये जो वायर है इसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे जोड़ देते हैं। ये वाला जो कवर है इसको काट के फिर सोल्डर कर देते हैं, तो ये सही सही काम करता है, ठीक है। 90% टाइम यहाँ पर ही प्रॉब्लम आता है। ये वाला जो है यहाँ पे प्रॉब्लम बहुत ही कम आता है, लेकिन जो लोग एक्चुअल में जो मतलब चार्ज में देख के मोबाइल में उसके बाद गेमिंग गेमिंग करते हैं तो उनका ही यहाँ पर प्रॉब्लम आता है, बाकी लोगों का नॉर्मली यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आता इसमें, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, जो पुराना ख़राब deta cable है उसका भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास फ़िलहाल पुराना deta cable नहीं है, तो और एक सॉल्यूशन मैं दे सकता हूँ। जब वायर में प्रॉब्लम आए, ठीक है, तो आप हीट सिंक जो ट्यूब होता है वो यूज़ कर सकते हो। जैसे पुराना एक मैं वीडियो बनाया था हेडफोन के ऊपर, तो उसमें मैं यूज़ किया था हीट सिंक ट्यूब और उसके अंदर मैं यूज़ किया था मोटर का जो बचा हुआ जो मतलब वायर होता है मोटर वाइंडिंग का, या जो फैन का जो वायर होता है वो वाला मैं वायर यूज़ किया था। तो बहुत टाइम आपके पास अगर आप रिपेयरिंग वगैरह करते हो तो आपके पास भी बच बचा हुआ मिल जाएगा। ट्रांसफार्मर खराब खराब ट्रांसफार्मर से भी जो वायर निकलता है वो अगर आप रख देते हो तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। या ये ख़राब वाला ट्रांसफार्मर का वायर है ये, ठीक है। तो ये वायर भी आप यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या होगा, इस ये टूटने का चांस बहुत कम है, इससे कम से कम इससे अच्छा वायर ये, ये होता है, ठीक है। तो इसका यूज़ कर सकते हो। अभी मैं ये जो पोर्शन है ये वाला, ये ये वाला जो कवर है इसको मैं काट दूंगा। काटने के बाद जो वायर है इसको मैं टेस्ट करूंगा, यहाँ से यहाँ तक कंटिन्यूटी सही से मिल रहा है या नहीं, ठीक है। यहाँ पर कौन सा वाला वायर क्या क्या काम करता है वो मैं बता देता हूँ। ये जो कैपेसिटर है यहाँ इसमें पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव में आपका जो केबल है उसका पॉजिटिव और नेगेटिव क्या है, ठीक है, यहाँ पर ये, ठीक है। और बाकी ये जो दो पिन है ये D P D D N का है, डी पी और डी एन, तो डेटा पॉजिटिव और data negative D P D N, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये देखिए डी पॉजिटिव डी नेगेटिव, ठीक है, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है। अभी मैं यहाँ से काट लूँगा और उसके बाद यहाँ से इसको जो है कवर है इसको काट लूँगा। तो यहाँ पे मैं इसको काट लिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता दूँ, ये वाला जो है वीसीसी, ये जो है डेटा माइनस, ये है डेटा प्लस और ये है ग्राउंड, ठीक है। तो इस हिसाब से मैं इसको काट के ऊपर ऊपर टुकड़ा कर लिया हूँ। अभी लगाने के बाद इसको जोड़ दूंगा, ओके। तो अभी यहाँ से ये वाला जो वायर है ग्राउंड का वो उनमें निकाल लिया था और इनमें चेक करने के लिए यहाँ पर मैं पूरा सोल्डरिंग थोड़ा थोड़ा करके किया था। तो ये जो ये जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक मैं रीडिंग ले लिया हूँ, ठीक है। यहाँ पे रीडिंग थोड़ा नहीं आ रहा था पहले, तो इसको मैं हटा लिया था, ठीक है। अभी इसको फिर से जोड़ दूंगा।
ओके, तो फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो मैं सोल्डर कर लिया हूँ। यहाँ पे कुछ हीट ट्यूब मैं यूज़ किया हूँ यहाँ पर, ठीक है। हीट ट्यूब यूज़ किया हूँ क्योंकि यहाँ पे जब भी मैं सोल्डर कर रहा हूँ तभी ये क्या हो रहा है कि ये जो वायर का जो कंडीशन है वो उतना अच्छा नहीं है, इसीलिए मैं हीट ट्यूब यूज़ किया हूँ यहाँ पर। और ये वाला जो वायर है यहाँ पे, इसको मैं खोला था ब्लैक वायर, तो इसको भी मैं लगा लिया हूँ। अभी मैं इसको जो बेस है mouse का, इसके अंदर मैं डाल के एक बार चेक कर लूँगा कि इसमें कर्सर का जो साइन है वो आ रहा है या नहीं, ठीक है। तो इसके अंदर मैं डाल लेता हूँ अभी। तो यहाँ पे लाइट्स आ चुका है, ठीक है। ये जो मोबाइल है इसका ये वाला जो इस साइड में कोई टच काम नहीं करता, ठीक है। तो कर्सर अभी सही से काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, लेफ्ट क्लिक को प्रेस किया तो ये सही से काम कर रहा है, ठीक है। चलो आर्डिनो आरसी इसके अंदर ही मैं जाता हूँ। अभी राइट क्लिक प्रेस करके बैक करता हूँ, ठीक है, देखते हैं। हाँ, राइट क्लिक काम कर रहा है अभी, ठीक है, मैं काम कर रहा है, राइट क्लिक काम कर रहा है, ठीक, सही से, ठीक है। तो अभी क्या करूँगा, इसको मैं सेट कर लेता हूँ, इसको लगा लेता हूँ इसके ऊपर, ठीक है। और एक बार मैं बता दूँ, लेफ़्ट क्लिक और राइट क्लिक अगर ख़राब हो जाए तो इसके यहाँ पर भी ये वाला स्विच भी आप लगा सकते हो। ये वाला जो बटन है पुश बटन, ये वाला जो पुश बटन है इस यहाँ पर भी आप लगा सकते हो, ठीक है। तो तब भी ये काम कर कर जाएगा, ठीक है। अभी इसको पूरा जैसे मैं खोला था उसी तरह से मैं सेट कर लूँगा। और उसके बाद उसके बाद ये जो usb है, ये जो usb है इसको, तो इसको मैं ये जो कवर है इससे ढक लूँगा तो ये पूरा सही हो जाएगा, ठीक है।
तो फिर फ्रेंड्स यहाँ पे मैं mouse का जो हाउसिंग है वो मैं लगा लिया हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो अभी जो वायर है, वायर का जो दूसरा हिस्सा है usb, तो इसको भी मैं लगा लिया हूँ। यहाँ पे थोड़ा टाइम मुझे लग गया है। इसको क्या करना होता है, आपको थोड़ा ब्लेड से इसके अंदर वाला जो प्लास्टिक है उसको साफ़ करना पड़ता है। यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी मैं काम किया, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू यहाँ पे लग गया है, ठीक है। ये फेविक्विक मैं दे दिया हूँ। नॉर्मली मैं करता हूँ तो जल्दी जल्दी मैं अगर मैं ना करूँ, ध्यान से करूँ तो ये ऐसा ज़्यादा यहाँ पे गिरता नहीं है, पर वीडियो बना रहा था इसीलिए थोड़ा जल्दी जल्दी काम करना पड़ा। अगर आपको ये आ, मतलब आ, ये प्लास्टिक यहाँ पे देना नहीं है तो आप इस प्रकार से कर कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मैं किया हूँ। ये वाला एक हीटसिंक ट्यूब है, ठीक है। आप हीट ट्यूब या हीटसिंक ट्यूब जो भी कहते हो इसको, तो ये इसका आप यूज़ कर सकते हो। बड़ा वाला यहाँ पे लगाना है, उसके नीचे थोड़ा छोटा वाला इस तरह से आपको लगाना है, ठीक है। तो ये भी आप लगा सकते हो, इसको टाइट से इसको टाइट कर सकते हो इस तरह से, ताकि ये हिले ना, ठीक है। हिलेगा तो ये टूट जाएगा इसके अंदर, ठीक है। तो अभी मैं इसको टेस्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये लाइट जल गया है और यहाँ पे एक कर्सर भी आ चुका है, ठीक है। मेनू में जाता हूँ, ठीक है। तो अभी इसका जो स्क्रॉलिंग बटन है इसको भी मैं थोड़ा सा आपको दिखा दिया देता हूँ, ठीक है। पहले तो मैं खोल के दिखा रहा था, तो अभी ये सही से काम भी कर रहा है, तो आप देख सकते हो, ठीक है। अभी बाहर आ जाता हूँ। ओके, और एक प्रॉब्लम होता है mouse के साथ, वो मैं बताना शायद भूल गया था। वो है कि आप देखोगे कि स्क्रीन में जब भी मतलब कि आप मॉनिटर जब आप यूज़ करते हो कंप्यूटर में, तो ऑटोमेटिकली आप देखोगे कि ये कर्सर ऐसे धीरे धीरे नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ चला जाता है। आप mouse में हाथ दो या ना दो तो वो प्रॉब्लम होता है आपका। ये जो लेंस है, इस लेंस के ऊपर अगर धूल मिट्टी जम जाए तो उस टाइम आता है। आ, क्या होता है कि ये जो लाइट्स है, ये पहले इसके ये जो लेंस है, लेंस के थ्रू जाके सेंसर उसको सेंस करता है, ठीक है। तो लाइट्स भी आपको इसीलिए टेस्ट करना होता है, लाइट सही है या नहीं, ये उस टाइम आपको टेस्ट भी कर लेना होता है, ठीक है। जैसे मैं खोला था उस टाइम मैं लाइट को टेस्ट कर लिया था, ठीक है। और ये लेंस को आपको साफ़ करना होता है, आप हमेशा कर सकते हो, जब भी हर रोज़ आप यूज़ करो उसके बाद साफ़ करके अगर रख दोगे तो ऐसा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अभी ये फ़ोन में थोड़ा चार्ज भी कम हो गया है तो मैं अभी इसको चार्ज में रख दूंगा। तो यहाँ पे मैं वीडियो को कंप्लीट करता हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आए और कुछ भी सीखने को मिला हो तो फिर वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चैनल में अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नया वीडियो का notification आपको जल्द से जल्द मिल सके। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, stay tune, stay creative, thank you.